हमने स्टार्टिंग में डिस्कस कर रहा था कि GST इंडिया में आया क्यों है तब मैंने आपको का था मैं आपको एक ग्रीफिंग दे रहा हूं थोड़ा एक्स्टा डिसकस जो हम करेंगे बाद में करेंगे इंडिया में GST आने के बहुत सारे रिजन से जिसमें से कुछ रिजन सी हैं यह हम बैनिफिट्स पर रहे हैं GST आने के कारण हमें क्या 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 बैनिफिट्स हुए और यह बैनिफिट्स हुए इसलिए तो GST आ है कि हमें यह फैदे मिल सके तो कौन-कौन से बैनिफिट्स है तो अभी क्या हो गया है कि common market होगी है आप पढ़ रहे हो तो और अगर इंडिया कहीं पे भी same rules लगेंगे आपको कोई problem नहीं है same less flow of input tax credit input tax credit मैं जड़ासा बता रहा हूँ इसके मारा काफ़ी discussion होगा lengthy discussion होगा proper तब देखेंगे ITC का मतलब input tax credit ITC भी बोलते हम इसको इसका मतलब होता है कि government कहती है जब आपने purchase करा होगा ना किसे से समान तो आप क्या होंगी customer होंगे light क्या गराड मैं बात कर रहा हूँ कोगा गोला ने कोगा गोला ने क्या गरा है फिलिप्स से क्या करिए अपने लाइटनिंग वी गरापड़ चीज़ करिए lights so वहाँ पर उसने pay कर का होगा ना तो यहाँ पर क्या होगा कोगा कोला क्या होगी customer होगी किसकी फिलिप्स के लिए so उसने for example thousand rupees पे कर के आई है उसके उपर hundred rupees का GST पे कर रहा है कोगा कोला ने फिलिप्स को hundred rupees का GST पे कर रहा है गौर्णमेंट कहती है कि आपने यह पैसे हम से वापिस लेने ले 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 inventory cost इससे ना मेरी logistics और inventory cost कैसे होगी मतला समान को बेजने करने का खर्चा और उसके अलावा inventory cost मतलब जो मेरे पास stock रखा है ना मैंने उसकी cost कम होगी इसके लिए एक video देखते हैं महा से में बहुत अच्छा जिक clear होगा OMG देखते हो यह videos OH MY GOD बद तेरा पिच्छाना इमा चैतुला सोर्णी यह पिच्छाना ओमा जंडुला सोर्णी यह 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 दांसी थां ए वद देरी ओर्या मेंनू पिच्छे की जान लेगा गया दे तो रिया टैक्स यार शड़ो यार देरी हो यार वोर की चाहिदा तनूफ वो क्या चाहिदा है क्या चाहिए यार पहले पता क्या था हूँ कि जब आपको समान एक जेग से दुसरी जेग बेजना होता था ना लाइक में बात कर रहा हूँ मुझे उत्राकंट से टमील आटो अटो सेट करना है बहुत मडलर अप दोनों लग बग लग बग एक दुसरी के कौने में और इंडिया की ठीक है तो वहां से मुझे वहां पे सेट करना है और टेक्स भी बहनने के इतने सारे टेक्स हो जाते थे तो कभी वो गहते थे सर्विस टैस दिखाओ, वैट दिखाओ, एक्साइस दिखाओ, इसब तो उन चीजों में क्या होता था मानगे यहां से वहां तक जाने के लिए बीच में 5 स्टेट्स है, तो पांच बार उसको रुक रा पड़ा, पांच बार में, पांच बार रुक आओ, अभी इतनी लंबी लाइन लगी होती थी चेक करने के लिए, ऐसा नहीं कि यहां तो सिंगल परसन है, तब इसको इतना ड्रीम लग जाता ता पयल तब वे, शार अटो ê, मह क्या रहा एर मैं को रा बीच मत्या लो, कि अने ट्क्स लोग यार, विच्छइल एसां में кिल्चल कित्त, अब मैं क्या आख, उसेच हैं परेला तक उसस्ले कराँ इसके कारण ले लाई लोहाए, देलिवरेन नहीं तो कंपणी ने कह दिया कि भाई समान लेट होगे अब निगले से होता है ना तो यह ज़रूरत होती है इसी सीजिग स्की उस ताइम पहुच पाया तो गड़बड हो जाएगी जीएस्टी के बाद के इनपैट आया क्वाल हुए यार एक बार जिएस्टी दिया और मिल्खन बलाई वाला ट्रैपिक कोई नि रोकेगा तो मैं निकला जिएस्टी देखे औरस्ते पे कोई न मोरा है न कोई टैच लेने आया पोई महापई बाख सो अभी क्या हो गया जिएस्टी के बाद न सब कुछ निए एक ही टैक्स है और इसमें भी न अभी एव बिल वाला सिस्टम आगे है सो उसके कारण ऑटोमाइटिक हो गया सब कंप्यूटराइज हो गया सो इतना भी रूपना करना नहीं पड़ता है सो बहुत स्मूथ लिए फ्लो होता चला गया मिल्दा आपके गाड़ी को इतना वेटिंग टाइम नहीं हो तो इसकी कारण बहुत टाइम सेव हो जाता है अभी इससे लोजिस्टी को इन्वेंटरी को सेव होई देखो आपने क्या रहे है एक वीकल को हायर करा है एक ट्रक वाले को अपने हायर करा है कि मेरा समान पुछो उरस दें क्या गाँ मैं पर डे आपसे 5,000 रुपीज चार्ज करूगा जितना डिले होता जाएगा उतना मेरा खर्चा हो रहे है पर डे 5,000 रुपीज मेरे एक्स्टा जा रहे है सो अभी पहने उसको लग रहे थे अगर 20 डेस और अभी वो पहुचा आपा रहे है 10 डेस में तो मेरे 10 डेस की कॉस्स सेव हो गई प्लस कहीं पर क्यों होता था समान खराब होने वाला जो जिल्दी चीज़े खराब हो जाती है मैं बात करता हूँ जो हमारे नों ग्रोस्री प्रोड़क्स हो गए या फिर FMCG वाले हो जाते हैं फास्ट मॉविंग गूड्स जो जाती कंजुमेबल गूड्स या मैं जिस ब्रैड हो गया उसको मैं एक दूस ट्रास्फर करना मेरे लिए पहले पॉसिबल ही नहीं हो पाता था समान खराब हो जाता था अभी क्या है कि मैं रिखले चांसिज बढ़ गी है कि मैं क्या कर सकता हूँ उसको वहां पर टैमली पोचा सकता हूँ सो मेरे इन्वेंटरी की कॉस्ट भी सेव होगी कि समान अभी मैं पहुचा सकता हूँ मेरे सेल भी बढ़ी है पहले मुझे नहीं वहाँ पर अलग कंपनी एक मनुफेक्टरिंग प्लांट बनाना पड़ता हूँ मैं तमिल नारू के पास में सेल करना चाहता हूँ एक अपनी कंपनी वहाँ पर साइट अप करने पड़ेगी अभी मुझे लगता है कि मुझे स्पीड बढ़ गई है मेरे डिलिवरे की तो हो सकता है कि मैं उतरा खंड से वहाँ पर डिरेक्ट भी सेल करता हूँ हाँ definitely मैं सब चीजों की काल्कुलेशन करूँगा मुझे क्या चीज सस्ती है क्या महनगा पड़ रहा है वह एक अलंग चीज़ लिए सो यहाँ पर मेरे इन चीजों की कॉस्ट कम हुई है Transparency and Automation Transparency and Automation का मतलब है कि चीज़े अब transparent हो गई है और automate हो गई है तो purchase करी है उसने tax आपका जो आप से tax लिया था गोर्मेंट को pay किया है या नहीं किया आपको वह दिखेगा आप भी जितना tax आगे charge कर ले हो गउर्मेंट को पे कर रहे हूं नहीं कर रहे है गोर्मेंट को भी सभी ओके रहता है सो सब computerized हो गया यहां पर सब सब अउटमेटिक स्विजग हो गए तो यहीं ने भी मेरा वी क्या होगि महँंत anális कार्सकेडिंग death कामर अब श क्की मतलब होता है कि टेक्स के उपर टेक्स पहले क्या था जैसे आपको जो मैंने बता है ना ITC वाले टेक्स तो वो नहीं मिनता था उसके उपर टेक्स के उपर भी टेक्स चार्ज करना हो था पहले अपने एक्साइज नहीं 100 रुपे बड़ी अमांट लेते है 1000 रुपे आपको 100 रुपे का एक्साइज आ गया ठीक है 1000 पे 100 रुपे अभी इसके उपर जब आप वैट चार्ज करोगे ना तो 1000 पे नहीं लगा होगे 1100 के उपर टेक्स चार्ज करोगे अब देखा जाए 1100 के उपर जब मैं टेक्स चार्ज कर रहा हूँ तो 1100 में 100 उपिस तो already tax की value थी न so मैंने tax के उपर भी tax charge कर दिया समझा ही बात so वो भी मेरा क्या हो गया cascading effect हो गया अभी ये सब चीज़े remove हो गया reduction in multiplicity of taxes and broadening of tax base अभी multiple taxes से पहले वो सब चीज़े इती सारी taxes से अभी वो सब खता एक चीज़ पढ़ो GST पढ़ो course complete कर पार रहो GST सीख पार रहो क्यों सीख पार रहो अत्ती जलजी और इतने अराम तरीके से युकि अभी सिफी GST पढ़ने पहले सोचो आपको इस्तरे के कुछ expertise नहीं होती वेट अलग पढ़ो exercise अलग, CST अलग, service tax अलग कितने तारे taxes पढ़ोगे वो इतने ही complicated तो भीकत आती थी अभी ये सब चीज़ आपके लिए हो गई easy हो गई so आप ये benefits भी अपने पास note down कर लिजिए ठीक है ये वारा point जो पीछे hide हो रहे है पैने इसको आप चाहर लिख लिए तो राइडी इदी इंशन फिलक फिल चीज़ों को समझ सकते वे चाहर लाए ठीक है? बाई-बाई, टिक क्या हो